खिर्दे से धन्यवाद देता हूँ हमारी भारतिय संस्कृति कितनी संब्रिद और कितनी प्राचीन है इसके परव और तिवार ही इसके उधारण है अनीक परव और तिवार जो भारत को और सनातन धर्मावलंबियों को उसके इध्यास की किसी न किसी महत्वपूर कड़ी के साथ जोड़ देते हैं आज बैदिक साहित चिस रूप में हम सब को देखने को मिलता है जिस रिशी की किरपा से ये सब प्राप्त हुआ जिन्होंने बेदों को पुराणों को अन्य महत्वपूर सास्त्रों को हम सब को पलब्द करवाया ऐसे जो हमारी रिशी थे क्रिश्न द्वेपायन ब्यास उनकी जो पावन जयन्ती है जो ब्यास पुर्णी मा कहलाती है वही गुरु पुर्णी मा भी है और गुरु पुर्णी मा के सोसर पर हम सब आज यहां पर गुरु गुरक नाथ के इस पावन धाम पर एकत्र हुए है कुछ चीज़े हैं जो हम सब को जानने की आऊ सकता है हर ब्यक्ति जानता है कि माताबिता किसी भी बच्चे के पहले गुरु है उनका इसकूली सिखसक इसके बाद उनका गुरु आता है प्रोहित उस गुरु परंपरा का प्रतलिद तो करता है बड़ा भाई भी गुरु के रूप में ही पूँचे माना जाता है और रिशी परंपरा संतों की परंपरा भी उस गुरू परंपरा का प्रतनिजित्व करता है हमारी हाँ हमारे गोत्रों की परंपरा भी उसी के साथ जुड़ जाती है हम लोग अपने किसी एक कारिक्रम को आगे वढ़ाने के लिए देख्षा के साथ भी जुड़ जाते हैं इन सब के पीछे का उतेश से क्या है एक ही है जो हमें अच्छे मार्क पर अगरसर कर सके माता पिता बच्चे का सबसे पहले हितेशी होंगे बड़ा भाई हितेशी होगा परिवार के बड़े बुजर्ग हितेशी होंगे इसकूली सिक्सक हितेशी होगा पुरोहित कुल गुरु इतेशी होगा रिशिय परंपरा इतेशी रही होगे इसलिए हमने उसे गुरु की रुपे मानिता दे करके एक महत्त दिया जो हमारे अनकूल है समाज के अनकूल है देश काल और परस्तिती से और प्रभावित है वो हमारे लिए पूच्छे हो गया हमने उसे गुरू के रूप में मानिता दे करके एक महत्त दे दिया और ये परंपरा इस तिथी को कौन सी तिथी को हमें मनाना है जिसने हमें हमारे बैदिक साहिते के साथ हम सब को स्तरुसलब कराकर के जोड़ा ऐसे महरसी बेदा ब्यास के नाम पर हम लोगों ने गुरू पूड़िमा के इस आयुचन को अपने साथ जोड़ने का काम किया याद रखना बहुत बार बेक्टी मानता है कि मैं चोरी छिपे या लोग छिप करके गलत काम कर भी दो तो कौन मुझे देख रहा है या उसके भी अपने तरीके होते हैं बोलने के देखे भगवान सिरी राम ने अपने जीवन में म्रयादा को महत्तो दिया हर कारेद के एक लक्षिमन रेखा उन्होंने तैय की समंधों का निर्वाहन करने का एक जीवन जीने का जो सही तरीका है वह उन्होंने हमें सिखाया कृष्ण ने हमें कर्म करने की प्रेणा दी लेकिन कर्म भी कैसा कर्म अक्सर कैसा होता है हम दो प्रकार के कर्म करते हैं एक तो हमारा कर्म क्या होता है कि हम हर कारे को करते हैं तो प्रियास करते हैं कि करों कम लेकिन हालाइड ज़्यादा हो लोग उसको ज़्यादा महत दें लेकिन भगवान स्री कृष्ट ने क्या कहा? निस्काम कर्म की बात की कर्मने इवादिका रस्ते मा भली सु कदाचने उन्होंने का कर्म करिए फल की चिंता मत करिए अच्छा कर्म करेंगे अच्छा भल आपको अउस्य मिल जाएगा बुरा करेंगे बुरा भी मिलेगा और इसलिए सास्त्र हमेशा इस बात को कहता है हमारी गुरू परंपरा यही कहती है अवस्य में ही भुक्तव्यम कृते कर्म चराचरम जैसा कर्म करोगे उसके फल से कभी बंचित नहीं हो पाओगे अच्छा बनने का प्रियास जीवन में सच्चा गुरु वही जो सही मार्क पर आपको ले चलने के लिए प्रेडित कर सके महत्व इस बात का नहीं कि आपके पास धन धने कितना है महत्व इस बात का नहीं अगर आप प्राचीन सहित्य पढ़ेंगे धन धने का उसमें उतना महत्वनी संब्रिदी अपने प्रियास से अपनी सार्थक मेनत से अपनी पुरसार्थ से लोग कल्यान के ले हम जितना अर्जित करें वो अच्छा है लेकिन गलत तरीके से नहीं गलत मारक का नुशन करके नहीं अगर गलत तरीके से हम करते हैं तो उस पाप के किरते से हम बंचित नहीं रह पाएंगे पुणे कर्म करते हैं अपनी मेहनत से अपनी परीश्रम से अगर कोई कारे करते हैं किसी गरीब का किसी बंचित का उपकार करते हैं जीव मात्र की दया के लिए अपने आपको समर्पित करते हैं तो उसका लाब भी किसी न किसी रूप में हमें अवस्य पराप्त हो जाएगा और इसलिए साथ्र कहता है अवस्य में ही वोक्तव्यम क्रते कर्म चराचरम अवस्य ही भोगना पड़ता है गलत करेंगे तो गलत तो उस प्रभाव भी पड़ेगा अच्छा करेंगे उसके पूर्णे से भी आपको कोई पंचित नहीं कर पाएगा और एक गुरू हमें हमेशा सही मार्ग पर चलने की ही केड़ा दोता है हमारा दहित तो क्या है हम अगर एक मनुस्य है मनुस्य के बारे में क्या मनिता है मनुस्य के बारे में तो यह मनिता है कि स्रिष्ट का सबसे स्रुस्रेष्ट कृति है इस्वर की सबस्रेष्ट कृति में से एक है अगर स्रुस्रेष्ट कृति है तो हमें अपने कारियों के माध्यम से इसे साबित भी करना होगा अपने कारियों के माध्यम से इसे साबित करना होगा आज हो क्या रहा है मनुस्या अपने कर्मों से अपने आपको सरुस्थेश्ट साबित नहीं करना चाता वो अधिक अधिक धोका धोके बाज बनना चाता है गलत तरीके से अपना करके अधिक से दिक संब्रिदी का मार्ग अपनाना चाता है गलत तरीका अपना करके सौट कट का रास्ता अपना करके वह मंजिल में चड़ना चाता है वो कभी उसको आत्मिक संतुष्टी प्रदान नहीं कर सकता है कभी नहीं कर सकता है कोई वे भारत का सास्त्र इस बात को महत्तों नहीं देगा कोई वे भारत का रिसी परंप्रा इसको कभी महत्तों नहीं देगे और इसलिए हम सब को इस बात को ध्यान में रखना होगा कि हमारे लिए जो मेरे लिए अनकूल हो सास्त्रों के बच्णों का पालन करते हुए मेरे रिशी परंप्रा के बच्णों का पालन करते हुए भारत के उन आवतारी विभूतियों के बचनों का, उनकी मर्यादाओं का, उनके कर्म का पालन करते हुए हम जो आचन करें वह मेरे ले भी अनकूल हो, मेरे परिवार के ले भी अनकूल हो लेकिन केवन मेरे परिवार के अनकूल हो और समाज के ले अनकूल न हो, तो फिर आपका उससे भी विवकार नहीं होने वाला है हमारा कोई भी कर्म हो जो समाज के लिए अनकूल होगा रास्ट के लिए अनकूल होगा धर्म के लिए अनकूल होगा वह आपके लिए भी अनकूल अवस्य हो जाएगा और इसलिए कोई भी कर्म करें सनातन धर्म की इतनी लंबी परंपरा इत्वी संब्रित परंपड़ा पांच हजार वर्स पहले महरसी बेदा ब्यास इस धराधाम पे थे एक लंबे समय तक उन्होंने उस कालखंड में उन्होंने उस समय कई पीडियों का प्रतमिजित्व किया सभी गरंथों को संग्रीद किया बेदों को पुराणों को उनका संग्रह करके उसे लिपिपद करके वरतमान पीडि के लिए उसे अनकूल बना दिया पांच हजार वर्सों के इस इत्यास को आज गुर्पोडी मा की रूप में आप इस आयूजन के साथ जुड़ करके अपनी रिसी परंपरा की प्रती कृतकिता क्या पित कर रहे हैं मैं पोचना चाहता हूँ पांच हजार का इत्यास दुनिया के अंदर कितने लोगों का है कितने लोगों के पास पांच हजार वर्सों का अपना इत्यास है नहीं है और यह तो काल खंड है कौन सा द्वापर और कल्युक की संधिकाल है यह उस संधिकाल का समय है जब एक तरफ द्वापर का उसान होता है कल्युक का प्रारंव होता है माभारत का एक दिप युद्ध होता है और युद्ध के बार आज भी आप देखते होंगे उस समय महर्सी बेदव्यास ने जो अपना अंतिम पुराण रचा स्लिमत भागवत महापुराण आज भी मोक्स का मुक्ति का उससे पवित्र गरंथ दूसरा नहीं माना गया हम उसके प्रतिक्रत के ता क्या पित कर रहे हैं अपनी रिशीब परंप्रा के प्रतिक्रत के ता क्या पित कर रहे हैं अपनी उस परंप्रा के प्रपी भारत की रिशीब परंप्रा कभी अपने लिए नहीं चीए लोग कल्यान के लिए राष्ट के कल्यान के लिए और इसलिए हम सब का भी दहित तो क्या होना चाहिए मुझे लगता कोई भी भारत का स्नातन ध्रमावलंबी नहीं होगा जिसने अपना नाम और अपना गोत्र भारत की रिसी परंपरा के साथ जोड़ करके न देखा हो कोई न कोई रिसी हमारे साथ जुड़ जाता है जब हम गोत्रों की बात करते हैं तो जाती भेद अपने आप समप हो जाता है एक ही गोत्र अलग अलग जाती के लोगों के पास भी है क्योंकि हम रिशी के साथ जुड़ रहे हैं और इसी परंप्रा हमें जाती भेद में नहीं बांती च्वाचोतर अस्प्रिस्टा का भेदवाव हमारे पीच में नहीं करती है और इसे परंप्रा हम सब को लोग कल्याण के लिए रास्ट कल्याण के लिए समर्पित करती है और इसलिए आज के सौसर पर मैं आप सबसी भी यही कहूंगा कि हमारा एक-एक कर्म हमारे जीवन का एक-एक जण हमारे जीवन का एक-एक पल सनातन धर्म के लिए और अपने देश के लिए भारत के लिए समर्पित होना चाहिए अगर हम इस कारे के साथ जुड़ करके आगे वड़ते हैं तो सही माइने में हम अपने गुरू परंपरा के प्रतिक कृतकिता ग्याफित कर रहे हैं यही गुरू परंपरा के प्रतिक कृतकिता है किसी भी इसी परंपरा ने इन कारे करमों को उसी रूप में आगे वढ़ाया याद रखना जो मैंने यहां पहले भी कहा अच्छा करेंगे तो अच्छा पूर्णे भी आपको उसका पूर्णे भी आपको प्राप्त होगा कोई उससे बंचित नहीं कर पाएगा गलत करेंगे उसके पाप से भी कोई आपको बंचित नहीं करेगा एक छोटी सी कता आती है न दुनिया का सरस्रेष्ट महा काब दिरशनी वाला जो रिसी हुआ उनके बारे में पहले कहते है उनकी पूरू जन में उनके जो कर्म थे वो गलत थे एक जगे उनौने कुछ रिस्शियों को बंदख बनाया रिस्यों ने पूछा हमें क्यों बंदग बनाना चाहते हैं उन्होंने का भी मेरा कर्म है मेरा कार्य है यह तो उन्होंने का इससे जो पाप तुम्हें बिलेगा इस पाप के लिए कौन-कौन चिमेदार होंगे उसने का जिनकों मैं खिला रहा हूं अस सब को रिस्यों ने का गया ठीक है हमें हां रोट जहुमर हमें हां इंपजार कर रहे हैं पूचकर क्या हो यह जो लूट पाड़ क्या इसके होने वाले पाप के साथ बहुत भागिदार बनेंगे तो अपने घर पहुंसता है अपने परिवार के लोगों से कहता है कि मैं रोज लूट पाट करके पैसा लेके आता हूँ संपती लेके आता हूँ कुछ माल लेके आता हूँ क्या इससे होने वाले पाप के साथ तुम भी बंचित रहो तुम भी मेरे साथ भागिदार बनोगे तो उनके सुयम के परिवार के लोगों ने का रहे पाप तुम करोगे तुमारे पाप के साथ हम क्यों भागिदार बनेंगे तुम लेके आते हो, हम खाते हैं तुम महनत करो तुम महनत करके खिलाओ हम तेरे साथ हाथ बटाएंगे लेकिन पाप में हाथ नहीं बटा सकते और तुम्हारे पाप के लिए तुम जिम्मेदार हो परिवार के लोग भी उसके आंगे खुली वो चलाया वापस रिस्यों को उसने प्रिणाम किया और कहा कि मेरी मुक्ति का मार को पताऊ रिस्यों ने मुक्ति का मार को बनाए पताया और प्रिणाम क्या हुआ दुनिया का स्रुस्वेष्ट महा कब रचा गया और वह तरकाल दरसी रिस्य हुए थी यह भारत की परंप्रा है याद रखना पाप करेंगे पाप में अकेले भागेदार बनेंगे कोई सेभागी नहीं बनने वाला है और पूर्णे करेंगे उस पूर्णे से कई पीडियां कई पीडियां आपके साथ जुड़ करके आपको और आपके सुस्षी जीवन को अपने लिए प्रेरक बताई कि आज के सौसर पर जब गुरु पुड़ियमा के इस पावन परोपर आप सब यहां परोपस्तित हुए है गोरक स्पीट गुरु परंपरा की पीड है गुरु गोरक नाथ से चली भी परंपरा और आज उसी परंपरा का निर्वहन करते वे पीड निरंतर कारे कर रही है लोग कल्यान के लिए राष्ट कल्यान के लिए अपने आपको समर्पित भाव के साथ कारे कर रही है उसी परंपरा के साथ आप सब जुड़ेवे हैं आप सभी सरदानों ने यहां पर एक सब्तात सिराम कथा का सर्वन किया मुझे समय नहीं मिल पाया कि मैं इस दोरान कथा के में आ सको मेरी इच्छा थी लेकिन मैंने जो देखा कथा के बारे में जानकारी लेता था मुझे बहुत अच्छा लगा कि काफी बड़ी संख्या में सरधालुजन कथा में आते थे सरवन करते थे और यहाँ पर संतिर्दै बालगदाज जी महराज की स्रीमुक से इसे राम कथा का सुनने का उसर आप सब को प्राप्त हुआ होता है वह है इस बार हुआ है इस क्रम निरंतर चलता रहे जीवन के कुछ पल तो होने चाहिए जब हम लोग गाली गलोश से उपर उठकर के अन्य कार्णियों से उपर उठकर के भगवान का नाम जब इस्मन कर सकें और एक कथा के माध्यम से ही संभव हो पाता है तो कुछ समय कुछ घंटे एगर हम कथा सरवन के लिए निकालते हैं उससे हमें लाब ही होने वाला है नुकसान नहीं होगा आज सब को मैं आज एक बार फिर से गुरुपूर्णि मा की बधाई देता हूं अपनी सुपकामना ही देता हूं बाबा गोरकनात का असरिवाद आप सब के साथ है आप सब अपने जीवन को अपने पूर्णे करमों के माध्यम से नरंतर आगे बढ़ाएं इस विश्वास के साथ आप सब की परति मेरी मंगल में शुपकामना हैं ओम सांते सांते है सांते